एक सो सतर अरप के जो फिस्कल वहियर्ज हमें टैक्सिस लगाने होंगे नर्जी सेक्टर में जो रिफॉर्म्स हैं इंशाला हम उसको इंप्लिमेंट करें अन्टार्गिजिट सब्सीडीज हैं उसको हम मिनिमाइच करें पेट्रोल पे 50 सुपय के लिमिट हम पूरी कर चुके हैं माज़ी निए जो 50 सुपय के डीजल पर चालिस पूरे हो चुकी है तो इस पे जो बैलंस है दस सुपय है और में 5 पाइच सुपय है पेट्रोलियम लेवी का बादा पूरा करने के लिए 10 रुपए लीटर इजाफा करना होगा कोशिश होगी गरीबों पर बराहे रास्त बोज ना पड़े इमरान खान का IMF से किया गया माहिदा हम निभा रहे हैं इक्तसादी जाइजे के नतीजे में पाकिस्तान को एक अरब 20 करूर डॉलर की अगली किस्त मिलेगी माली इस्ते हकाम के लिए मुस्तकिल रेवनिय अक्दमात सबसेडी खत्म या कम करनी होगी माकीड बेस्ट एक्सचेंज रेट बरकरा रखने और तवनाई शोबे में इसलाहात पर जोर पाकिस्तान और IMF के दरम्यान मुजाकरात खत्म इलामिया जारी IMF का वर्च्वल मुजाकरात जारी रखने का एलान IMF से मुजाकरात डॉलर के फिर पर निकल आए इंटर बैंक में डॉलर की कदर मे डीर रूपहे अजाफा डॉलर 272 रूपह का हो गया उपन करनसी मार्केट में डॉलर 2 रूपहे महँगा होकर 274 रूपह का हो गया स्टॉक मार्केट में भी मनदी 100 इंडेक्स में 549 पॉइंट स्टॉइ इस कुई nggak गे हैं हकुमत फॉरंग करंसी की बेरूने मुल्क स्मगलिंग रोकने के लिए एकदामात करें सुपरीम कोर्ट में सूपर टेक्स के नफास मुतालिक के इसकी समात चीफ जस्टिस के रिमार्क्स सूपर टेक्स के तमाम मुकदमात को यगजा करके आएंदा हफ़ते मुकरर करने का हुकुम तर्किया और शाम में जलजले का पांचमा रोज अमवाद की तादाद बाईस हजार से भी बढ़ गई एक लाग के करीब जखमी हैं पंद्रह सौ से जाइद आफ्टर शौक सा चुके रिस्क्यू अमला इनसानी जाने बचाने की तगदों में मसरूफ नवे गंटे बाद भी मलबे से जिन्दगियों के आसार दुनिया भर से इमदाद का सलसला भी जारी पाकिस्तान के 22 कृड़ आवाम तुर्की के भाईयों और बहनों के साथ हैं और उनके गं में बराबर के शरीक हैं पाकिस्तान कभी तुर्की को इस वकद इनहलाद में अकेला नहीं चोड़ेगा तुर्किया शाम जलजला वजिराजम का हर जिला में कोलेक्शन सेंटर बनाने का हकुम 142 टन इमदादी सामान की बड़ी खेप तुर्किया भेच दी बोलिक तुर्क सेदर को फौन किया और हर मुमकिन मदद की यकीन दिहानी कराई पाकिस्तान के अवाम तुर्किया के अमदाद की अपील अमरीका का शाम परायत पाबंदियां खत्म करने का फैसला सौ घंटे बाद मतासरीन के लिए इनसानी अमदाद का पहला काफला शुमाल मगर्बी शाम में दाखिल फीर लगी थी जूटों की दूर कड़ा था तनहा सच और हम हैं अपने दुश्मन आप कौन सुनें ये कड़वा सच अर्दू अदब का एक अजीम दोर खत्म नजम और घजल के बड़े शायर वारस जैसे शाहकार ड्रामे के खालग सफर नामों तराजम और दीगर असनाफ अदब में अपनी सलाहियतों का लोहा मनवाने वाले दराजगामत अदीब अमजद इसलाम अमजद 78 बरस की अमर में इंतकाल कर गए उनकी नमाद जनाज़ा आज रात आट बजे लहौर में मस्जद डिफेंस में अदा की जाएगी तत्वीन मियानी सहब अबाई कबरिस्तान में होगी अमजद इसलाम अमजद ने सोगवारान में दो बेटियां और एक बेटा चोड़ा है अमजद इसलाम अमजद ने मुलक के हलात पर हमेशा किसी भी दबाओ में आए बगएर बात की ऐसे लोग कभी नहीं मरते अमजद हमेशा जिन्दा रहेगा दरीना साथी और दानिशवर अन्वर मकसूद का शानदार अलफाज में खेराच याकिदत सदर ममलक तारिफ अलवी ने अमजद इसलाम अमजद की नजम शेयर कर दी वज़िर आजम ने इसे अर्दू अदब का बड़ा नुकसान करार दे दिया लहोर हाई कोट में पंजाब में अलेक्शन की तारीख के लिए दायर दर्खासनों पर फैसला मحفوظ आज ही सुनाया जाएगा गवर्नर पंजाब के वकील की दर्खासनों को मस्तरद करने की इस्तदा इसलामबाद की इस्तदादे देश्चत गर्दी अदालत ने इमरान खान को 15 फर्वरी को तलब कर लिया कारे सरकार में मदाखलत के केस में आइंदा पेशी पर इमरान खान को हाजरी यकीनी बनाने का हुकम रिमार्क्स दिये कि इमरान खान आए ना आए फैसला सुना सुप्रीम कोट में नैब तर्मीम के खिलाफ इमरान खान की दर्खास पर समाथ जास्टिस मनसूर अलीश शाह ने इमरान खान और पीटी आई की रविये पर अहम सबाल उठा दिये कहा इमरान खान और उनकी पार्टी ने नैब तर्मीमी बिल पर वोटिंग से इस्तनाब किया क्या वोटिंग से इस्तनाब करने वाले का अदालत में हाक दावा बनता है बलाई अलाकों में बर्फबारी, निजाम जिन्दगी मफलूच, वादिय नीलम और वादिय लीपा जाने वाली तमाम राबता सड़के बंद, गाड़िया फस गई, शुगरान में मजीद एक फिट बर्फ, कागान में छे इंच और नारान में डेर फिट बर्फ पड़ कालाम रोड पर गलेशिर गिर गया, सड़क हर किसम की ट्राफिक लिए बंद, पाग बहरिया के जिरे एहतमाम, आठवी अलकौमी बहरी अमन मश्कें, अमरीका और चीन समेट, पचास से जाइद ममालिक की बहरिया शरीक, सरबरा पाक बहरिया मुहमद अमजद खान न्याजी ने अपने पेगाम में कहा, मश्कों का मकसद, इलाकाई अमन और सलामती को यकीनी बनाना है, बहरी मश्कें 14 फरवरी तक जारी रहेंगी, हवातिन की आलमी क्रिकेट पर हुक्मरानी की जंग, 10 टीमेट, 23 मैचेस में एक ट्रॉफी के लिए टकराएंगी, वर्ल्ड कप का आगाज आज से जनुबी अफरीका में हो रहा है, मेजबान जनुबी अफरीका आज श्री लंका से टकराएंगी, कामी विमेंट टीम पहला मैच 12 फर्वरी को भारत के खिलेगी, अठारवी चोलिस्तान जीप रैली का मैदान सच गया, तवील तरीन ट्रैक पर रेसर्ज अपनी महारत के जोहर दिखा रहे हैं, प्रिपेर्ड कैटेगेरी के मकाबले, फैसल शादी खेल ने सबसे पहले ट्रैक में कमल किया, सहबजादा सुल्तान और जैन महमूद दूसरे और तीसरे डंबर पर रहे, साओधी फुटबॉल लिंग में क्रिस्टियान और रॉनाल्डो का शादार खेल, अलवादा के खिलाफ हैट्रिक, चार गोल स्कोर किये, मैच अलनसर के नाम कर दिया, इतना घुसा, ओपन सर्ड डिफरांस टैनिस टॉर्नमिन्ट के पहले राउंड में, कज़किस्तान के अलेक्जेंटर बबलेक, शिकरस्त पर शरीद घुसे में आ गए, एक दो नहीं, तीम रैकेट तोड़ दिये,